हलो एवर्बडी और वेलकम टू मैं चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं आई टी सी मास्टर शेफ का लेबनीज फलाफल कबाब इसमें हमें 18 पीसस मिलने वाले हैं और यह बहुत ही easy to cook है आप इसे shallow fry, air fry या deep fry जैसे आपका मन करें वैसे बना के खा सकते हैं यह प्रोड़क्ट मैं भी first time लाई हूँ तो इसलिए review भी साथ में कर रहे हूँ अगर आप लोग सोचते हो के हाँ हमें यह प्रोड़क्ट बाय करना चाहिए या ने तो आज आपको पता चल जाएगा तो बात करते हैं इसके इंग्रीडियंट्स की इसमें है चिकपी, अनियन, जिंजर, चिली पेस्ट, जीरा, dehydrated potatoes और mixed herbs जैसे की mint, parsley और coriander तो यह पैकेट हमने खोल लिया है बढ़िया से 18 even pieces निकले हैं सेम शेप और साइस के बिलकुल भी टूटे फूटे नहीं है एक पीस भी ऐसा नहीं है जो टूटा हो और मैं इसे shallow fry करने वाली हूँ बहुत ही कम oil में यह एक साइड हो गया है देखिए बढ़िया सा color आ गया ह इसे हम turn करके थोड़ा सा oil वापस डाल देंगे देखिए बहुत ही अच्छा crispy जो है इसका texture है बहुत ही बढ़िया दिख रहा है होप सो खाने में भी उतना ही अच्छा हो देखिए बढ़िया से बिलकुल भी टूटी नहीं है fry करने के टाइम पर और तोड़ते ही इसमें हम में दिख रहा है चिकपीज आपको दिख जाएंगे और मिक्स्ट हर्प्स भी दिख जाएंगे मुझे अधरक के रेशे भी दिख रहे हैं और मैं यह खा रही हूँ खटी मिठी चटनी है उसके साथ बहुत ही बढ़िया जो चिकपीज के दाने है वो बढ़िया दात के रूर कर दो